पूर्ष च्रेंट कैसे हैं आप मैं आप सबों का बेस टिक्निकल एकडमी का ऊनलान पॉटल में स्वागत करता हूं और आज हम लोग बहुत सांदार लेक्चर्स लेकिर क्या आपके पास आ रहे हैं पावर यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइज सस्क्राइब करना बिल्कूल ना भूलें दोस्तों को सेर करना भी ना भूलें ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट कोई खास लेक्चर आपके लिए होने वाला है तो इस लेक्चर को लास तक जरूर से जरूर देखें क्यो को क्या होता है कि आगे से क्या हुता हि लिंक आप होता है ठीक है step by step लेकल के चलता हूं कि कहीं पर आपको कोई देख्कत दिकत ना हो कठेनाई का कोई सामना ना करना पड़े इसका मैं पूरा बारिकी से आपका ख्याल रखता हूं ठीक है आज हम लोग पढ़ेंगे वरकिंग ओफ थाइरिस्टर आज हम लोग क्या पढ़ेंगे ऑपरेशन ओफ थाइरिस्टर आज हम लोग पढ़ेंगे ऑपरेशन त्री मोर्ट और खर्पेश्ण ऊपरेश्ण निया फिर एंस शियर्पहेज में कैसे ओक्रेशन करते हैं किसरी मोड्र रमी मां झालद करते हैं क्वaghum Rimwe includ Original द्य Ђजे के वसलगें मोड ऑफ अपरेशन होता है पहला मोड जो होता है रिवर्स ब्लोकिंग मोड जिसकों लोग बोलेंगे सोट में आर बी एम रिवर्स ब्लोकिंग मोड दूसरा जो होता है कि फॉर्वर्ड ब्लोकिंग मोड दूसरा जो होता है आपका फॉर्वर्ड ब्लोकिंग और वर्वर्ड ब्लोकिंग मोड एप बीएम से इसको डिनोट करते हैं किससे एप बीएम से डिनोट करते हैं तिसरा जो होता है आपका फॉर्वर्ड कंडक्शन मोड होता है तिसरा कौन करता है आपका FCM, RBM, FBM और क्या FCM के तीर मोड में क्या करता है बिल्कुल operate करता है ता ब्लॉकिंग, ब्लॉकिंग मतलब जब भी अलेक्टिकल का ब्लॉकिंग का बात करते हैं तो ब्लॉकिंग मतलब होता है करेंट ब्लॉकिंग और करेंट ब्लॉकिंग मतलब बताइए open circuit होगा तभी तो current ब्लॉक होता मतलब क्या open circuit यानि कि electrical में जब जब blocking का बात करेंगे तो मतलब electrons या current का blocking का हम लोग बात करते हैं इसको अगर हम blocking बात कर रहे हैं ब्लॉकिंग मतलब क्या होगा, आफ होगा, ब्लॉकिंग मतलब कैसा होगा, बताइए, आफ होगा, ब्लॉकिंग मतलब कैसा स्विच होगा, बताइए, ओपेन स्विच जैसा बिहाइबियर होगा, आफ मतलब कैसा होगा, ओपेन स्विच जैसा बिहाइबियर होगा, यानि कि इ का मतलब भी होगा of me kaisa behavior होगा बताइए open switch जैसा इसका behavior होगा forward connection mode एक आग बताइए on on मतलब क्या होगा open switch के जगह पर क्या आग बताइए closed switch जैसा इसका क्या होगा behavior होगा ठीक है तीन mode of operation में क्या करता है behavior इसका मोड में इसको operate करेंगे reverse reverse मतलब p-tap material को से यानि को निगेटिव से connect करेंगे और कर शोर्ट को पॉजेटीव से तरि बास वाइस होगा करने में क्या करें этом में और बॉस्ति लाइस में हमारा इंवजी को प॑जेटीव से connect करते हैं सिस्टमेटिक चान डायगराम बनार करके यह करके बारी बारी इस हम लोग दिखाएंगे ठीक है तो यानि कि ब्लॉकिंग मतलब आफ होता है और कंडक्शन मतलब क्या होता है ओन होता है ओन में कैसा इसका बिए बिरोगा बताइए क्लोज स्वीच के बारे में इसको आप कि अनले कि में हम लोग कर लीजीे और एक करके सबसे करते हैं सबसे पाला आपका रिवर्सटर के हम लिए कि अदिक है इद्यक्वाथ बिल्कुल करकल ऊपिर्णर के समझना बिलकुल खोल करके समझना है ठीक है हम हम पढ़ रहे हैं फारीश्टर का रिवर्स ब्लॉकिंग मोड देखो कोई भी मोड है ती नो मोद में जिसको में गेट ऊपेन सरकीट रखते हैं गेट को खुला रखते हैं यह हमारा फोरवड बाईस कब होता है, अफोरवरस बाईस कब होता है, यह ढivity फोरवरबास कब होगा, यह आपका निगेटीफ से कनेक्टेटटेड होगा, यह फोरवरण बाईस कब होगा, यह ज 기자Ñनि पी नीगेटिब से तब इसको मों क्या बोलेंगे बताए कौंसा बाइस बोलेंगे है रिवर्स बाइस में देखो यह जंक्षन जेवन जो है जंक्षन जेवन हमारा फोरोड बाइस एक है कैसे देखो जैसे हम PN जंक्षन डाओड पड़े थे जब P यानि कि जंसन देखो यह निगेटीब है निगेटीफ से कनेक्टीब है ते लेकिन वाला टरणिनल निगेटीब है और पी वाला चेटरी की है रिबर सबस्क्राइब क सबस्क्राइब सबस्क्राइब करते कंशें कोबशार यान है यह जोचीइटीट्र सबस्सक्राइब कौन सा बाईस है फोर उड बाईस है यह जो जंक्शन क्या है जेवन्ड क्या है? रिव्रस बाईस है यह हमारा थारिष्ठर नीगेटीव से और कैथोड किन्थे होगा किस से पोजेटीव से यानि कि इस मोड में यहनि के अनोड को हम लोग क्या रखते हैं बताहिए एनोड is made positive with respect to cathode, इसमें हमारा क्या करते हैं, बताइए, एनोड को हम लोग क्या करते हैं, एनोड is made positive नहीं, एनोड is made negative, एनोड is made negative, किसके respect में with respect हो, cathode with open circuit, यानि कि एनोड जो होगा से negative से connected होगा, cathode जो होगा से क्या होगा, positive से connected होगा, जब ऐसा होगा, जब ऐसा होगा, तो P type material negative, N type negative reverse wise, N type material positive, P type negative क्या reverse wise, ये वाला देखो, positive side P, negative side N, ये क्या forward wise, यानि कि इस mode में, इस mode of operation में, junction J1 और J3 क्या होता है, reverse wise, जब कि junction J2 क्या होता, forward wise, objective questions है कि reverse blocking mode में, कौन सा junction जो होता है, से क reverse wise, junction J2 जो होता है, forward wise, और reverse blocking mode में, gate क्या होता बता ये, ये जो होता, OC होता, open circuit होता, यानि कि इसमें कोई भी connection आपका, नहीं होता है, ठीक है, अब देखो हमारा, जब एp forward wise है, और ये दोनो reverse wise है, आप देखो हमारा, क्या होगा, junction J1 और J3 से some leakage current flow करेगा, किस direction में flow करेग यहाँ पर देखिए हमारा, इस direction में आपका VB है, VBR माल ले जाए, यह हमारा, इधर voltage अगर हम अप्लाई करेंगे, positive से इधर में हमारा क्या होगा, एक leakage current ये दोनों junction को, हमारा minority charge carrier के currents क्या होगा, flow करेगा, जिसको हम लोग, ultra direction में चुकती flow कर रहा, इसलिए बोलेंगे, इस स्मॉल होता है, वो minority charge carrier के कारण होता है, minority charge carrier ऐसे भी क्या होता है, बहुत ही कम होता है, majority charge carrier क्या होता है, ज्यादा होता है, जो भी leakage current कहीं भी आप पढ़े होंगे, leakage current, तो minority charge carrier के कारण से लेक्टोनी से फ्लो करता है, अब minority charge carrier बहुत ही small होता है, यह जो leakage current होगा, क्या होगा होगा? ह्टेनल यह समॉल लिकेश light- ouvert नियुक्क देज भंड जय कि जयसे हम लोग सकते हैं. यदि वह अस्डेट एनिक कि इस मोड में नहीं होता है। नहीं होता है। हमेशा अफ रहता है। रिभास ब्लोक इस मोड में अफ रहता है। राता है द्रैश में थारिषटर आफ रहता है यतीं हमारा यदी हमारा देखो यह वाला बोल्टेज में यह वाला बॉल्टेज को बढ़ाते जाया यदि जदा बढ़ादेगे फ्लो किया कर रहा है लेकिन अगर इसको बहु जढ़ा इंकरीज करेंगे एक लेवल तक इंकरीज कर देंगे जिसको बोलेंगे रिवर्स ब्रेगड आन्व वोल्टेज जंक्सन जेवन जी 3 का वगा ब्रेक कर जाएगा और इसी तो फोरोड वास में है इसको कोई टेंसन है नहीं तो इससे हो करके बहुत हेवी करेंट फ्लो करेगा जिसके कारण से थारिष्टर मेबी बर्नोट हो सकता है, मेबी जल सकता है, मेबी खराब हो सकता है, यानि कि यह हमारा VBR, VBR क्या बता है, यह reverse breakdown voltage, यह हम VI करेटेस्टिक्स लास्ट में तीनों मोड पढ़ने के बाद हम बनाएंगे, तो उसमें हम लोग दिखाएंगे, यह VBR ज तक तो क्या होगा, यह junction J1, J3 breakdown हो जाएगा, और यह conduction स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन क्या होगा, यह इतना ज्यादा heavy यहाँ पर temperature डेवलप होगा, जिसके कारण से device क्या हो सकता है, बताइए, खराब होगा, क्योंकि current यहाँ पर क्या होगा, rapidly क्या होगा, develop करेगा, rapidly हमारा heat generate होगा, तो बहुत जादा amount of heat के कारण से thyristor क्या जागा, burn out हो जागा, यानि कि कहने का मतलब, यह VBR से हम लोग जब भी इसको work करवाते हैं, तो नीचे बर करवाते हैं, यानि कि maximum operating voltage क्या हो सकता है, बताइए, maximum operating voltage of thyristor, exceed नहीं करना चाहिए, किस से VBR से, VBR से, exceed नहीं कर open switch जैसा क्यों क्यों सा भी हैब करेगा, यह thyristor भी हैब करेगा, यानि कि इस reverse blocking mode में हमारा क्या करते हैं, anode को negative, cathode को positive, और इस तरह से करते हैं, जिसके current with gate क्या है, open circuit है, और यह जो junction J1, J3 होता है, reverse wise, J2 क्या होता है, forward wise होता है, अब इसमें क्या करते हैं, क्यों forward wise, reverse wise होत negative है, P जो है से negative है, इसको क्या बलेंगे, reverse wise बोलेंगे, इस junction को हम लोगो क्या बलेंगे, बताई हो, forward wise बोलेंगे, यह junction जो है से reverse wise है, अगर हम इसका voltage को अगर further increase करते हैं, और एक level तक increase करेंगे, ति reverse wise junction जो होगा, break होगा, एक conduction start हो जाएगा, rapidly current increase करेगा, जिससे temperature rise होगा, और यह थारिष्टर जो है से क्या हो जागा, बताई है, यह burn out हो जागा, ठीक है, यानि कि यह जब भी हम लोगो को voltage apply करना चाहिए, इस VBR से क्या करना चाहिए, कम ही करना चाहिए, यानि कि maximum operating voltage reverse mode में कितना हो सकता है, VBR से कम हो सकता है, और यह कम होगा, तो यह दोनों कैसा switch जैसा भी है करेगा, open switch जैसा भी है करेगा, यानि कि थारिष्टर का जो working होगा, थारिष्टर का जो behavior होगा, कैसा होगा, open switch के जैसा होगा, यह बहुत ही important हाप है, exams point अभी उसे, guaranteed है कि exams में बार बार आता है, या कैसे थारिष्टर work करता है, इसका कौन-कौन सा mode of operation होता है यह पहला mode of operation है, कौन सा? reverse blocking mode, ठीक है, इसको आप note down के जिए, फिर हम दूसरे mode of operation में इंटर करते हैं, इसको note down के जिए, do fast चले देखिए, यदि आप चाहते हैं कि सारे blocking mode, सारे सब चीजे, टूरिए, power electronics देखे, all subject देखे, तो based technical academy app को download कर लेना है, वहाँ पर सारा systematic way में आपको available होगा, ठीक है, जो देख रहे हैं, बहुत अच्छा है, जो लोग जिनका friend नहीं देख पारेंगे, friend को जरूर से जर download कर लो, वहाँ पर सारा चीज आपको available है, सारा चीज आपको इटूजेट मिल जागा, वही minimum सो minimum cost में, minimum सो minimum price में आपको मिल जागा, ठीक है, तो सारे semester wise available है, 6 semester, 4 semester, 2nd semester, 1st semester, सभी branch के लिए lecture available है, आपका base technical academy app में, तो हाँ download करना ना मूले, और यदि चैनल पर देख रहे है दोस्तों को share भी करना है, और motivate करते रहना, आपका एक like आप मेरे को बहुत motivate करता है, एक share आपको मेरे को बहुत motivate करता है, ठीक है, तो हम लोग आगे पढ़ते रहेंगे continuous mode में, तो हम लोग पहला देखे थे, हमारा reverse blocking mode, अब हम लोग इसका thyristor का दूसरा case देखने जा रहे ह है, क्या देखने जा रहे है, reverse blocking mode, दूसरा mode देखने जा रहे हम लोग, reverse blocking mode, अब देखे मारा reverse blocking mode में क्या करते हम लोग, नियान दीजेगा, reverse blocking mode में, when anode is made positive with respect to cathode, when anode is made positive with respect to cathode, then get open circuit, then forward vice is called forward vice of thyristor, यदि अनोड को positive, और cathode को negative terminal of battery से connect करेंगे, तब इसको हम लोग क्या बलेंगे, forward vice of thyristor, एनोड को positive, जैसे reverse vice में anode को negative connect किये थे, cathode को positive किये थे, लेकिन यहाँ पर क्या करेंगे, anode को हम लोग क्या करेंगे, बताइए, positive, cathode को क्या करेंगे, negative, तब होगा, forward vice, forward vice में देखे, कौन सा junction क्या ह आता है, बहुत objective में पूछा जाता है, जैसे कि देखो ध्यान दो, एक पी टाइप positive से connected है, यह negative side से connected है, तो यह junction जेवन कौन सा बाइस होगा, बताओ, यह हमारा होगा, junction जेवन forward vice, junction जेथरी कौन होगा, बताओ, यह negative है, एन वाला, और पी वाला देखे, पोजेटीव हती इवी क्या आगा बताओ, forward vice, यह junction जेटू क्या आगा बताओ, inside positive, P side negative, यानि कूल्टा है, उल्टा है, मतलब कौन सा बाइस होगा, reverse vice, यानि किसमें तीन junction होता है, थारिष्टर में अल्यदी हम previous class में discuss कर चुके है, जिसमें यहां पर अगर हम reverse blocking, blocking मतलब किसको block करेगा, बत बात करेंगे, इस mode में, junction J1, J3, जो है से आपका, क्या होगा, बताओ, forward vice होगा, जबकि junction J2, जो होगा, से क्या होगा, reverse vice होगा, जैनि कि forward vice junction J1, जो होगा, से क्या होगा, reverse vice होगा, कैसे होगा, समझ माया, AP positive से, इधर negative side से connected है, तो क्या होगा, forward vice, यह देखो, N, जो है, से negative से, P positive side से, तो forward vice, यह देखो, N, जो है, से positive side से, P negative side से, क्या होगा, reverse vice, यह पूरा thyristor का forward vice में, जब anode positive होगा, कैथोड क्या होगा, negative होगा, with gate open circuit होगा, तब इसको में, क्या बोलेंगा, forward vice, और यह क्या, unidirectional है, unidirectional करने, मतलब, एक ही direction में, इसको current flow करता है, अब forward में भी, blocking mode भी है, conduction mode भी है, blocking mode कब तक है, इसमें क्या होगा, इस mode में क्या होगा, small leakage current flow करेगा, किस से, junction J2 के कारण से, रिवार्स बाइस में, अगर यह भी forward vice रहता है, तो क्या होता, बताए, easily current flow करता, लेकिन इसके, कारण से, रिवार्स बाइस होने के कारण से, यहाँ इस लिकेज करेगा, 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 गहाता कैसा भी बिरोगा ओपिंसुच जाइसा भीया रोगा याने कि even if फारिश्टर इच इन फर्वर्ड मोड यानि कि फॉर्वर्ड मोड में होते हुए भी कैसा इसका भीएवर करते हैं और यहां पर यह कब तक टर्ण नहीं होता है जब तक कि फोर्वर बोल्टेज को यह फरता यहां पर प्रेट क्या है अपर इंधा रहा कौन सा मोड उपरसफे परिया यह हुआ है यह फर्वर्वर्ड ब्लॉकिंग मोड और विश्री यहल में जे दाइए बीजांस जेवन जेटरी कौन सा जे वन जे लोता से फ्रवाड़ वआइस होता है जब कि जंक्षन जे टू क्या रिभास होता है इसमें लिकेज करण फ्लो करता है dividing Megate किस के करने किसके करण्स जंक्षन जटू कर रिभास में होने के कारण्स इवन इफ फोरण blocking mode में है लेकिन offer high impedance होने के कारण से कैसा treat होता है बताइए open switch जैसा है treat होता है कौन सा बताइए यह जो है से hcr है जिसको में लोग क्या बोलना है थारिस्टर बोल रहा है यह हमारा रहा कि थारिस्टर का दो mode of operation हम लोग देखें पहला देखें क्या forward, sorry reverse blocking mode दूसरा देखे forward blocking mode जिसको बोल रहा है क्या FBM थीक है जो है से बाकी और हम लोग एक और mode of operation है और VI characteristics है दो चीज़ है एक और mode of operation है VI characteristics है जो कि हम लोग अगले lectures में लोग देखेंगे थीक है अगले lectures में हम लोग देखेंगे तो अगले हम लोग अगले लेक्चर में मिलते हैं तो अगले लेक्चर का भी बिलकुल आप इंतजार करते रहें और इस लेक्चर को देखने के लिए बहुत-बहुत धिर्दर दिल से धन्यवाद लास्तक देखने के लिए और इसको शेयर करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद लाइ झाल झाल